नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Pankaj bhatia. आप मुझे देख रहे हैं मेरे YouTube channel ThePerfumeDoctor पर। थंबनेल आप लोग ऑलरेडी देख चुके हैं। आज का जो हमारा रिव्यू होने वाला है वो होने वाला है D and G Light Blue Eau Intense का, या Dolce n Gabbana Eau Light Blue Eau Intense, या फिर Dolce n Gabbana Light Blue Eau Intense का। This is the intense version of this. It can sorry of this, it can also be called a flanker of this, but surprisingly ये दोनों perfume एक जैसा स्मेल नहीं करते हैं। ये दोनों perfumes एक जैसा स्मेल नहीं करते हैं। वीडियो की शुरुआत करने से पहले यार वही छोटी वाली रिक्वेस्ट आप लोगों से कि आप प्लीज़ चैनल को लाइक, Subscribe और शेयर ज़रूर कर लीजिएगा। इससे हम लोगों को बहुत मोटिवेशन मिलता है। चलिए शुरुआत करते हैं बिना किसी प्रकार की देरी के। बैक फ्रेंड्स, आज हम लोग बात करने वाले हैं D and G Light Blue Eau Intense के बारे में। आप जैसा देख सकते हैं कि ये ट्यूबलाइट की रोशनी के नीचे आपको ये लाइट ब्लू से थोड़ा सा डार्कर ब्लू जैसा कलर है, थोड़ा सा इस पर ऐसा जैसे बादलों का निशान होता है, थोड़ा थोड़ा आपको वैसा शेड मिलेगा। आप इसको देखकर ऐसा मत समझिएगा कि आपकी आंखों में <laughs> थोड़ी सी दिक्कत हो गई है, बट इसका ये आपको ऐसा ही दिखता है। ये 100 एम एल की बॉटल है। इधर लिखा हुआ है, ऊपर लिखा हुआ है Dolce n Gabbana, फिर नीचे लिखा हुआ है लाइट ब्लू, फिर इधर लिखा हुआ है Eau Intense. मतलब इसके अंदर जो perfume का कंटेंट है वो ज़्यादा है as compare to the EDT version, ऐसा आप समझ सकते हो। ओके, फिर नीचे लिखा हुआ है 100 एम एल वगैरह, ये सब नीचे का वही वही पुरानी वाली इंफॉर्मेशन। ये यार चीज़ें मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ कि आप कहीं से perfume खरीदने जाएं और उसके नीचे ये सब कुंडली ना हो उसकी perfume की, तो आप इसको प्लीज़ छोड़ सकते हैं, वो चीज़ डुप्लीकेट भी हो सकती है। बारकोड स्कैन के बिना स्कैनर अगर ना हो तो समझ लेना चीज़ आपकी, आइटम आपकी डुप्लीकेट है। इसके नीचे बैच कोड भी दिया हुआ है, जहां से आप ये पता कर सकते हैं कि आपका perfume कितना पुराना है, उसकी मैन्युफैक्चरिंग कब हुई थी। अगर आपको ये चीज़ नहीं पता कि कैसे पता करनी है तो आप मेरे सारे वीडियोस आपको देखने पड़ेंगे। मैंने उसमें पीछे जाकर एक वीडियो बनाया हुआ है, उसमें आपको देखना पड़ेगा, उसमें मेंशन किया हुआ मैंने एक perfume के वीडियो में, और पीछे क्या-क्या है इसके इंग्रेडिएंट्स वो है, कंपनी का एड्रेस है, blah blah blah, everything is there. D N G की ब्रांडिंग है ऊपर, सामने मेरे खिड़की है तो उसके रिफ्लेक्शन के कारण काफ़ी कुछ दिखाई नहीं देता होगा आपको। तो ये डी एन जी की ब्रांडिंग है, इधर कुछ नहीं है, इधर भी कुछ नहीं है, सफ़ा चट है। तो ये मेरा पैक पीस है, इसको तो मैं खोलूंगा नहीं, लेकिन आप देख सकते हैं मेरे पास इसका खुला हुआ पीस नहीं पड़ा है, otherwise I would have shown you the bottle, actual bottle. आप देख सकते हैं इसकी जो बॉटल है वो इस तरीके की आती है, ब्लू कलर का ढक्कन है, बीच में सिल्वर लाइनिंग है और स्काई ब्लू कलर का लिक्विड है बीच में, या कह लीजिए कि स्काई ब्लू कलर की बॉटल है। ठीक है, आपको मैंने कवर के बारे में बता दिया। यार ये सब चीज़ें मैं इसलिए एक्सप्लेन करता हूँ कि कहीं आप गलती से यार बेवकूफ़ ना बन जाओ यार, हमारा बहुत ज़्यादा मेहनत से हमारा पैसा कमाया हुआ पैसा है, तो उसमें आप कहीं बेवकूफ़ ना बन जाएं, इसलिए मेरे को ये सब चीज़ें आप लोगों को बतानी पड़ती हैं। ठीक है, चलिए आइए सबसे बात अभी आ, मैंने आपको पैकेजिंग के बारे में बता दिया, मैंने आप बॉटल कैसी दिखती है, कैसी आपको दिखेगी when you open it, क्योंकि सम कभी कभार मैंने क्या होता है कि मैं अपने कस्टमर्स को testers लेने के लिए बोलता हूँ कि आप कहीं पे भी जाएं testers भी बिकते हैं, तो वो आपको 700, 800 या 1000, 1200, 1500 रुपया सस्ता मिल जाता है नॉर्मल जो रेट होता है उससे। और तो आप इसमें ये आप उस आपको पता होना चाहिए कि भैया बॉटल दिखती कैसे है। अगर आपको नहीं पता लगे भैया मेरे वीडियो से उतनी ज़्यादा जानकारी आपको ना मिले तो आप फ्रेगरेंटिका पे जाके देख सकते हैं या अपना गूगल सर्च कर सकते हैं। आपको बहुत ही प्यारी सी प्यार से इमेजेस में जाकर बॉटल के दर्शन हो जाएंगे कि आपकी जो एक्चुअल बॉटल है perfume की वो कैसे दिखनी चाहिए। ठीक है, मैंने आपको अभी पैकेजिंग के बारे में बता दिया, मैंने आपको बॉटल के बारे में भी बता दिया। चलिए अभी बात करते हैं इसके नोट्स के बारे में कि जब आप इस perfume को स्मेल करेंगे तो आपको किस किस तरह की स्मेल आ सकती है। देखिए, this perfume is aromatic, citrus, marine, fresh, spicy, woody, salty, musky, aquatic, amber. ये सब नोट्स हैं इसके फ्रेगरेंट्रिका के अकॉर्डिंग, राइट। आप जब इसको स्मेल करते हैं थोड़ा सा इसमें ग्रीनिश, थोड़ा सा ग्रीन का एरोमेटिक का अरोमा जो होता है उसका शेड, उसका आपको स्मेल आएगी। सिट्रस थोड़ा सा इसमें बैक सीट लिया है, जबकि इसमें जो ये वाला जो perfume है ये सिट्रस प्रधान perfume है। अगले अपने वीडियो में दोनों perfumes को मैं कंपेयर भी करूंगा। तो ये वाला जो है ये perfume भी इसमें सिट्रस का है। फिर उसके बाद मरीन है, मरीन का मतलब हो गया एक्वाटिक, एक्वाटिक perfume. तो जहाँ पर एक्वाटिक आ गया यार वर्ड, तो समझ लीजिए कि वो जो perfume है वो गर्मियों का perfume है। ठीक है, आपका जो आ, जो भी एक्वाटिक perfume है वो गर्मियों के लिए आपके लिए बेस्ट रहता है। हिंदुस्तान में अलग अलग जगह पे अलग अलग टेम्परेचर होता है। तो mumbai के अंदर मैं ट्वेंटी फोर सेवन, ट्वेंटी फोर आप लगा लीजिए बारह के बारह महीने मैं इस perfume को इस्तेमाल कर सकता हूँ। लेकिन जो मेरे दोस्त हैं जो delhi में रहते हैं, जो चंडीगढ़ में रहते हैं, जे एंड के में रहते हैं, तो वहाँ पर टेम्परेचर काफ़ी वेरी होता है। सर्दियों का टेम्परेचर सितंबर अक्टूबर के बाद काफ़ी ठंड पड़नी शुरू हो जाती है, तो वहाँ पर उस सीज़न के, के लिए ये वाला perfume नहीं बना हुआ है। तो आ, मरीन का आपको मैंने बता दिया। फिर फ्रेश स्पाइसी का नोट है, बिल्कुल आपको टंग करके आता है जब आप इस perfume को लगाते हैं, थोड़ा सा स्पाइसी नोट आपको मिलता है। वुडी यस एक हल्का टिंज है, लेकिन बहुत ही अगर आप अगर आपकी नोज़ बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस है perfumes के मामले में तभी आपको वुडी का नोट स्मेल करने के लिए आएगा, नहीं तो आपको समझ में नहीं आएगा कि वो वुडी कब होता है। क्या होता है perfume का जब हम लगाते हैं ना तो उसका एक टॉप नोट होता है, एक मिडल नोट होता है, एक बेस नोट होता है। तो एक आप लगा लीजिए कि अगर आपको आठ घंटे की लॉन्जिविटी है तो पहले पहले दो घंटे आपके टॉप नोट्स चलेंगे, फिर उसके बाद के तीन घंटे आपके मिडल नोट चलेंगे, और जो बाकी का आपका टाइम बचा पीछे का तीस घंटे का, उसमें आपके बेस नोट्स चलते हैं। This is the this is the thing. वो जब फिर उसमें क्या है कि आपको जो इनिशियल वाले जो आ, जो भी रहते हैं, जो perfume के नोट्स रहते हैं वो गायब हो जाते हैं। ठीक है, चलिए अभी इसके कुंडली के बारे में जानते हैं कि Light Blue Eau Intense के अंदर नरेशन के अंदर क्या-क्या दिया हुआ है। Light Blue Eau Intense pour Homme by Dolce n Gabbana या Dolce n Gabbana या D N G is a woody aromatic fragrance for men. पिछला जो perfume था जो कि मैंने जो ये वाला था उसमें साफ-साफ लिखा हुआ था it is a citrus woody, now this is woody aquatic. ठीक है, perfume for men, Light Blue Eau Intense pour Homme was launched in 2017। ठीक है, मतलब सिर्फ पाँच साल पुराना है। The nose behind, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसको आप ध्यान से सुनिएगा और ये मेरी फाइंड है इसीलिए मैं आप लोगों को बता रहा हूँ ये चीज़। इससे मिलता जुलता और कौन कौन से perfumes है वो भी आपको वीडियो के आने वाले भाग में मैं बताऊंगा। The nose behind this perfume, this fragrance is Alberto Morillas. Alberto Morillas actually पिताजी हैं बहुत सारे हिट fragrances के, बहुत सारे हिट perfumes के। तो आ, अल्बर्टो मोरिलास के अगर आप अगर आप आ, कोई भी आप बोल लीजिए फैंटास्टिक perfumes खरीदना चाहते हैं पांच, तो आप अल्बर्टो मोरिलास के perfumes खरीद सकते हैं। लॉन्जिविटी की मैं गारंटी नहीं देता हूं, लेकिन आपको उसमें आ, जो कह लीजिए कि आपको जो उसमें जो खुशबू मिलेगी वो एकदम बहुत ज़्यादा बेहतरीन मिलेगी। जहाँ तक मेरा ख्याल है जो सी के वन है that was also made by Alberto Morillas. ठीक है, चलो आगे देखते हैं। मेरे को याद नहीं है यार अभी उतने अच्छे से, मेरे को अभी याद आया तो मैं बोल रहा हूँ, नहीं तो मैं फैक्ट चेक कर लेता पहले। Top notes are grapefruit, mandarin orange, संतरे हैं दोनों। जो भी आपको थोड़ा सा कड़वा <laughs> कड़वा perfume मिलेगा या आप उसमें आपको किसी ना किसी टाइप का आपको ऑरेंज ज़रूर मिलेगा, जो भी आपको गर्मियों का perfume मिलेगा। Middle notes are sea water and juniper. आप को बताया मैंने जैसे कि एक्वाटिक इसमें नोट है, मरीन का वो है। Base notes are musk and amber wood. और मैं आपको बताता हूँ कि जब मैंने इस perfume को स्मेल किया था तब मुझे किस टाइप की खुशबू आई थी। यार ये ये जो perfume है ना, ये आउट एंड आउट गर्मियों का perfume है। इसको आप कभी भी सर्दियों के अंदर मत लगाइएगा, क्योंकि सर्दियों में ये जब आपकी बॉडी हीट जनरेट करेगी, जब उससे इसका कनेक्शन होगा ना, तब ये इसका जो इसकी जो fragrance है ये तो वो ज़्यादा उठ कर आएगी। ये बेसिकली एक कड़वे perfume की कैटेगरी में मैं इस perfume को काउंट करूँगा। आ, उतना ज़्यादा बहुत ज़्यादा आप बोल लीजिए कि स्वीट नहीं है, स्वीट तो बिल्कुल भी नहीं है, बहुत ज़्यादा प्लेजेंट नहीं है, बट इसकी एक अपनी अलग ये कैटेगरी है इस पर्टिकुलर perfume की। और उसकी बहुत ज़्यादा आप बोल लीजिए this is also, इस perfume को अवार्ड वगैरह तो कुछ नहीं मिला था, but this is also a very hit perfume. बहुत ही महंगा perfume है। जितने की बॉटल ये 200 ml है उतने की ये 100 ml की बॉटल है। Reason behind that thing is कि जो कड़वे perfume होते हैं उनकी लॉन्जिविटी बहुत ज़्यादा होती है। ये आठ घंटे की आपको लॉन्जिविटी दे देगा depending upon your body type. मेरी बॉडी के ऊपर ये आठ घंटे की लॉन्जिविटी देता है। मैं यार क्या करता हूँ, मैंने जाके ख़रीदने से पहले ना मॉल में जाके ट्राई कर लेता हूँ perfume को। मैं कोशिश करता हूँ कि उस दिन मैंने टी शर्ट ना पहनी हो, फुल शर्ट पहनी हो, तो मैं इधर ट्राई करके फिर उसके बाद अपनी शर्ट बंद कर लेता हूँ या शर्ट के ऊपर मैं ट्राई कर लेता हूँ, इस तरह का मैं कुछ करता हूँ। फिर उसके बाद उसको मैं सूंघता रहता हूँ तो मेरे को कब तक उसकी स्मेल आ रही है, ठीक है। फिर मैं शर्ट उतार के रख देता हूँ तो आठ दस घंटे के बाद भी अगर उसकी स्मेल आ रही है तो उसका मतलब साफ़ है कि यार perfume की जो लॉन्जिविटी है ना वो बहुत ज़्यादा अमेजिंग है। अगर मैं बात करूँ कि आ, कि इससे आ, जैसे ये महंगा perfume है तो इससे मिलते जुलते कौन कौन से perfumes हैं जो आप इसके एज एन ऑल्टरनेट आप यूज़ कर सकते हैं, तो बहुत ज़्यादा लंबी लिस्ट है। आप आर्टिजन ब्लू का आर्टिजन ब्लू यूज़ कर सकते हैं, जॉन वर्वटस वर्वटॉस का। आपको इमेजेस इधर आती रहेंगी, वो आप देखते रहना। आप आर्टिजन ब्लू यूज़ कर सकते हैं। फिर आप इसको थोड़ा सा मैं हिला दूँ, आप आर्टिजन ब्लू यूज़ कर सकते हैं। ये मैं इधर रख के बैठा हूँ because मेरे हाथ में है ये वाला perfume. आप बुल्गारी का एक्वा एटलांटिक भी यूज़ कर सकते हैं, उसका उसमें और इसमें आपको बहुत ज़्यादा अंतर नहीं महसूस होगा। बस ये है कि ये बुल्गारी जो एक्वा है, this is this is a आप बोल लीजिए कि ये Light Blue Eau Intense से थोड़ा सा ज़्यादा कड़वाहट पर है perfume, और लॉन्जिविटी वाइज इसकी भी आठ घंटे की लॉन्जिविटी आपको मिलती है। फिर उसके बाद अगर आप वर्साचे पॉर होम अगर आप देखने के लिए जाएंगे, इधर फोटो देख सकते हैं, वो उसकी खुशबू भी आपको काफ़ी हद तक काफ़ी हद तक इससे मिलती जुलती मिलेगी। एंड सरप्राइजिंगली जो वर्साचे पॉर होम है वो भी अल्बर्टो मोरिलास के द्वारा ही बनाया गया perfume है। तो दोनों perfume एक दूसरे से काफ़ी हद तक मिलते जुलते हैं। आपको ऐसा लगेगा उसको स्मेल करके कि वर्साचे पॉर होम के अंदर से एक एलिमेंट निकाल कर एक मरीन का एलिमेंट डाला गया है और वो Light Blue Eau Intense बन गया है। और आप आर्टिजन ब्लू बता दिया मैंने आपको, बुल्गारी एक्वा बता दिया, और मैंने आपको वर्साचे पॉर होम बता दिया। और भी काफ़ी ऐसे ब्लू fragrances, ब्लू कलर की बॉटल्स हैं जिनकी जो खुशबू है वो इसके आपको बहुत ही नज़दीक मिलेगी, आसपास मिलेगी। एग्जैक्टली सेम देखिए कोई भी perfume नहीं रहेगा, क्योंकि अगर एग्जैक्टली सेम बनाना है तो वो क्लोनिंग में या कॉपी की श्रेणी में आ जाता है। तो जो परफ्यूमर्स होते हैं वो भी थोड़ा सा दिमाग लगाकर उस चीज़ को, उसी पर्टिकुलर नोट को इस्तेमाल करके थोड़ा सा उसके राइट लेफ्ट वाली चीज़ बनाते हैं। अब मैं यार आपको बताता हूँ कि आप इसको कहाँ पर लगा सकते हैं। देखिए आपका ये perfume जो है ये बयालीस डिग्री अड़तालीस डिग्री वाली जो धूप होती है ना, चिलचिलाती हुई धूप, उसमें ये perfume बहुत बढ़िया से काम करेगा, बहुत बढ़िया से काम करेगा। आप इसको हमेशा कपड़ों पे ही इस्तेमाल कीजिएगा, जैसे मैंने आपको हमेशा बताया है, बॉडी के ऊपर कोई भी perfume का कभी भी आप इस्तेमाल मत कीजिएगा। आप हाई हीट पार्टीज़ के अंदर, जो गर्मियों की पार्टीज़ होती है उसके अंदर आप इसको बना लगा सकते हैं। आप इसको एक टू ए सर्टन एक्सटेंट आप इसको ऑफिस में भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा मत स्प्रे कीजिएगा, ओवर स्प्रे मत कीजिएगा ऑफिस के अंदर। आप इसको अपनी कैजुअल डेट्स के ऊपर भी लगा सकते हैं। आप इसको डिस्कोथीक के अंदर, गर्मियों में डिस्कोथीक के अंदर लगाकर जा सकते हैं, या फिर अगर कोई बॉन फायर, बॉन फायर अगर पार्टी हो रही है बीच पर, जहाँ पर आ, खुली हवा है, थोड़ा सा खुला एटमॉस्फेयर है, आ, लोगों को हल्का हल्का पसीना भी आ रहा है बिकॉज दे आर डांसिंग, थोड़ा सा आग जल रही है तो उसके कारण भी थोड़ा सा आपको स्वेटिंग हो रही है। अगर इस टाइप का कुछ है सीन ओपन का, ओपन में जहाँ पर आपको पार्टी करनी पड़ रही है तो वहाँ पर भी आप इस perfume को लगा कर जा सकते हैं। हंड्रेड एम एल की बॉटल है, it's it will cost you a bomb. पाँच से छः हज़ार के बीच की रेंज की ये बॉटल है आज के प्राइस के हिसाब से, but it is every M L, every M L of this particular bottle is worth it, is worth it. ठीक है, तो दोस्तों यहीं तक था आज का हमारा ये वीडियो जिसमें मैंने रिव्यू किया Dolce n Gabbana light blue Eau Intense को। चलिए आप लोगों से मैं अपने नेक्स्ट वीडियो में मिलता हूं जिसमें मैं कंपेयर करने वाला हूं इन दोनों perfumes को। तब तक के लिए thank you so much.